पंजाबी सिंगर सिद्धु मुसेवाला की माचरण कौर में IVF तक्नीक के जरिए बेबी बॉय को जन्ग दिया है। ये खुशखबरी दिवंगत गायक के पिता बालकर सिद्धु ने अपने सोशल मीडिया के जरिए दी। आपको बता दें, सिद्धु मुसेवाला की माता ने 58 साल की उम्र में IVF तक्नीक की मदद से गर्भधारन का फैसला लिया था। फरवरी में सिद्धु की मा चरण कौर ने IVF ट्रीटमेंट कराया और मार्च में एक बच्चे को गर्भधारन करने में सफल रही और इस बात की पुश्टी सिद्धु मुसेवाला के चाचा चमकौर सिंग ने की थी। सिद्धु मुसेवाला का चोटा भाई जिस IVF टक्नीक के जरिये दुनिया में आया है, क्या आप उसके बारे में जानते हैं? अगर नहीं तो जानिये डॉक्टर से की कैसे होता है IVF टकनीक का इस्तिमाल? लाब डॉर्टरी में हम लोग इंडियो बनाते हैं, और उनके गर्ब में डाल देते हैं ये कितना सेफ होता है? 100% सेफ होता है और इसकी रेटिंग कितनी रहती है? मतलब ये 100% सक्सेस्फुल होता है? 80-90% सक्सेस्टे है है हमारे सेंटर का इसको करवाती है ये उम्र का 50 यह से पहले कोई भी करवा सकता है जो भी अबव 18 अबव 18 और 50 एर्स तक के महलाई करवाती है तो हमें बताएंगे क्या कि ज्यादर से ज्यादा किस एज की महला है 35 प्लस की ज्यादा होती है क्या कारण होता है आई वी अफ करवाने का मोस्की तो टूबल ब्लॉकेट होता है पर एनी रीजन वो लोग ज्यादा करवाते हैं या किसी का किसी बिमारी के कारण या एज फैक्टर के कारण अन्डेदानी निंडा बनाना बंत कर दिया है वो तो इसमें क्या operate करवाते हैं लोग या फिस नहीं इसमें कोई छीरा नहीं लगता है या अपसलूटली प्रोसीजर है इसमें हम लोग इंजेक्शन्स देते हैं और जो अब बहुत लोगों की सवाल होती है कि कोस्ट कितना पढ़ आता होगा वादी फिर्लाग के अंदर हम के अंदर नेखते हैं और आई वीफ की बाद कोई कॉम्प्लिकेशन्स होती है क्या वुमन को नई कोई कॉम्प्लिकेशन्स नहीं होता है यह अब्सक्राइब